नमस्कार, Capital TV में आपका स्वागत है। कई लोग ये सवाल पूछते हैं कि आखिर एक सेकुलर देश में ये डिस्क्रिमिनेशन क्यों है कि चाहे वो चर्च हो या फिर वो मस्जिद हो, चाहे वो दरगाह हो, उसका नियंत्रण सरकार के पास नहीं, लेकिन हिंदू मठों, मंदिरों, हर जगह सरकार अपना नाक घुसेड़ चुकी है। आप हिंदू समाज को यह हक से वंचित रखते हो जो हक बाकी दूसरे समुदायों को मिला हुआ है। इसका क्या इलाज है और ये बीमारी कहां से शुरू हुई? लोग सोशल मीडिया पे बहुत सारे सोशल एक्टिविस्ट जो हिंदू राइट के लिए आवाज़ उठाते रहते हैं, वो वक्तव्य देते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन जब तक ये बातें देश की जनता के दिलो दिमाग तक पहुंचेगी नहीं तब तक ये मुद्दा बड़ा होगा नहीं। कोर्ट से फैसले तो आ जाएंगे, लेकिन कोर्ट भी कानून के तहत ही बंधा हुआ होता है। तो कानून में अगर दिक्कत है तब तो ये अधिकार से हमेशा हिंदू समाज वंचित रहेगा। क्या है पूरी समस्या, कब ये शुरू हुआ, ये बीमारी कहाँ तक पहुंची, इन सब चीज़ की जानकारी के लिए हमारे साथ एक बार फिर से Ashwani Upadhyay जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप तो वैसे भी मुद्दा उठा रहे हैं, जगह जगह पे लोगों को जन जागरण के काम में लगे हुए हैं कि हिंदू मठों को मुक्त करो। ये दिक्कत क्या है, ये कहाँ से शुरुआत हुई, कैसे ये सरकार के कब्जे में चला गया?
<clears throat> मनीष जी, अठारह सौ सत्तानवे में, अठारह सौ सत्तावन में मंगल पांडे जी ने क्रांति किया। उस क्रांति को दबाने के लिए अंग्रेजों ने यहाँ Law कमीशन बनाया, मैकाले को Law कमीशन का चेयरमैन बनाया। उसके पहले तक मैकाले यहाँ एजुकेशन सिस्टम बर्बाद करने के, उसकी ड्यूटी थी एजुकेशन सिस्टम को खत्म करना, गुरुकुल खत्म करना, उसकी जगह कॉन्वेंट स्कूल बनाना, ये उसकी ड्यूटी थी। लेकिन जब मंगल पांडे जी ने क्रांति किया तो Law कमीशन बनाया गया, मैकाले को उसका चेयरमैन बनाया गया और ब्रिटिश गवर्नमेंट ने बोला ऐसे ऐसे कानून बनाओ कि कानून के जरिए भारत के लोगों को गुलाम बना सके। क्योंकि मैकाले ने जो फीडबैक ये दिया था कि भारत के लोग बहुत लॉ अबाइडिंग हैं, ये कानून तोड़ते नहीं है, कानून को मानने वाले लोग हैं और कभी कानून पे सवाल नहीं खड़ा करते। तो 1860 में पहला इंडियन पिनल कोड बना, 1861 में बाद में पुलिस एक्ट बना दिया लाठियों से पीटने के लिए। तीसरा जो कानून इन्होंने बनाया अठारह में, उसको कहते हैं रिलीजियस एंडाउमेंट एक्ट।
वो इसलिए बनाया कि जब इन्होंने सर्वे करवाया अंग्रेजों ने तो उनको पता चला कि भाई नॉर्थ इंडिया तो लूटा जा चुका है और मठ मंदिर तोड़ा जा चुका है, अयोध्या लूटा जा चुका है, तोड़ा जा चुका है, काशी, मथुरा, ये सब सोमनाथ हो चुका है।
सोमनाथ, सब कुछ, सब सब।
लेकिन चूंकि शिवाजी महाराज ने उनको साउथ नहीं जाने दिया था मुगलों को, तो साउथ के मठ मंदिर रुके हुए, बचे हुए थे। वहां पे अच्छी प्रॉपर्टी थी और हमारे वो कल्चरल सेंटर भी थे। मठ मंदिर हमेशा केवल पूजा करने का स्थान नहीं था, मठ मंदिर एक हमारा कल्चरल सेंटर था। हम भारतीय संस्कृति को प्रमोट और प्रोपोगेट करने का एक माध्यम था, एक केंद्र था। जहां जहां मठ मंदिर होता था वहां एक गुरुकुल होता था, एक गौशाला होती थी, एक वेधशाला होती थी, एक वहां विवाहशाला होती थी जो वहां विवाह, शादी विवाह किया जाता था। तो एक, एक वहीं पे छोटी सी मंडी लगती थी जहां लोग कोई अपना आके गेहूं बेच रहा है, कोई दूध बेच रहा है, कोई फल बेच रहा है। तो मतलब वो व्यापारिक केंद्र भी था एक तरीके से, आदान प्रदान भी होता था मंदिर के आसपास। ये पूरा सिस्टम था। अंग्रेजों ने अठारह सौ तिरसठ में कानून बना के देश के मठ मंदिरों को अपने कंट्रोल में ले लिया। और हमारी सरकारों ने, मैं तो कहता हूं निकम्मी सरकारों ने, आजादी के बाद कौन कहे इस अठारह सौ तिरसठ के मठ कानून को खत्म करने को, उसके बाद 1850 के बाद एक के बाद दो, तीन, चार, पांच करते करते चौंतीस कानून और बना दिए,
ये आज़ाद भारत के मतलब 47 के बाद चौंतीस और कानून बने हैं,
बन गए। तो अंग्रेजों ने तो एक कानून बनाया था मठ मंदिर कंट्रोल करने के लिए, हमारी सरकारों ने चौंतीस कानून और बनाए, राज्यों ने अलग अलग। आज की डेट में टोटल 35 कानून चल रहे हैं भारत में मठ मंदिरों को कंट्रोल करने के लिए। चार लाख मठ मंदिर सरकार के कंट्रोल में है, चार लाख।
चार लाख।
एक भी मस्जिद सरकार के कंट्रोल में नहीं, एक भी चर्च सरकार के कंट्रोल में नहीं, एक भी दरगाह सरकार के कंट्रोल में नहीं, एक भी मजार सरकार के कंट्रोल में नहीं। मठ मंदिरों से टोटल जो सरकारें पैसा ले रही हैं लगभग एक लाख करोड़ रुपए ले रही हैं, एक लाख करोड़ हर साल।
हर साल
और चर्च से, दरगाह से, मजार से, मस्जिद से एक रुपए नहीं लेती।
उल्टा सब्सिडी मिलता है।
एग्जाम्पल आपको मैं बताता हूं, मुंबई में सिद्धि विनायक मंदिर से सरकार पैसा लेती है, वहीं बगल में हाजी अली की दरगाह के एक रुपए नहीं लेती है हाजी दरगाह से। वैष्णो देवी से सरकार पैसा लेती है कश्मीर में, हजरत बल की दरगाह से एक रुपए नहीं लेती है। आपके राजस्थान में पुष्कर का मंदिर सरकार के कंट्रोल में है, लेकिन आपका जो है अजमेर शरीफ की दरगाह सरकार के कंट्रोल में नहीं। बाकी तो छोड़िए, दिल्ली का मैं आपको बता रहा हूं, दिल्ली का कालका जी मंदिर सरकार के कंट्रोल में है, लेकिन जामा मस्जिद मस्जिद सरकार के कंट्रोल में नहीं है। चढ़ावा तो जामा मस्जिद में भी आता है ना, चढ़ावा तो हाजी अली की दरगाह दरगाह में भी आता है, चढ़ावा तो चर्च में भी आता है। उल्टा ये हो रहा है कि मठ मंदिरों का पैसा लिया जा रहा है और मौलवियों को कुछ राज्य सरकारें वेतन दे रही हैं, दिल्ली में दे रही है, बंगाल में भी प्रोसेस है उसका, कई ऐसी जगहों पे तो मठ मंदिर बंद होने का मतलब आपका गुरुकुल बंद, मठ मंदिर बंद होने का मतलब वहां चढ़ावा नहीं होने का, भाई मठ मंदिरों को सरकार में कंट्रोल करने का नुकसान क्या हुआ?
दिल्ली में दे ही रही केजरीवाल।
हमारे गुरुकुल बंद हो गए, हमारी गौशालाएं बंद हो गई। उसी मंदिर के चढ़ावे से गुरुकुल चलता था, उसी मंदिर के चढ़ावे से गौशाला चलती थी, उसी मंदिर के चढ़ावे से वहां एक व्यायामशाला होती थी, लोग कुश्ती करते थे वहां।
व्यायामशाला हुआ, कल, वो कल्चरल सेंटर भी हुआ करता था वहाँ सब,
हाँ, वहां व्यायामशाला थी, वहां वेधशाला थी, वहां आयुर्वेदशाला थी, वहां एक विवाहशाला होती थी, लोग विवाह करते थे। मठ मंदिरों में जो चढ़ावा आता था उससे जो गरीब होते थे उनकी बेटियों की शादी कराई जाती थी, सामूहिक वहां पे विवाह होता था। तो जब पैसा ही नहीं आया, बेचारे पुजारी को कुछ पैसा नहीं मिल रहा है, तो बाकी काम कहां से होगा, कहां से होगा?
बाकी काम कहाँ से होगा?
धर्म का काम कहां से होगा? धर्म का प्रचार प्रसार कहां से होगा? इसमें जो सबसे बड़ा पाप हुआ है वो हमारे संविधान की इंटरप्रिटेशन करने में हुआ है। भारत का संविधान, मैं बार बार कहता हूं, भारत की संस्कृति को प्रोटेक्ट और प्रमोट करने के लिए है, बाहर की संस्कृति को नहीं। किसी भी देश का संविधान वहां की वेशभूषा, वहां के रीति रिवाज, वहां के कल्चर, यस, उसको प्रोटेक्ट और प्रमोट करने के लिए होता है।
वहाँ के कल्चर, वहाँ के रिलीजन, वहाँ के प्रथाओं को
तो वैसे भारत का भी है। हमने लेकिन क्या सोचा कि ये भारत का संविधान तो क्रिश्चियनिटी को प्रमोट करने के लिए है, भारत का संविधान तो इस्लाम को प्रमोट करने के लिए है।
वो कैसे?
यही इंटरप्रिटेशन हो रहा है इतने दिनों से, और उसी का नतीजा तो है कि चर्च एक भी कंट्रोल में नहीं सरकार के, मस्जिद एक भी सरकार के कंट्रोल में नहीं, और मठ मंदिर चार लाख सरकार के कंट्रोल में हो गए। ये पूरी त... और चूंकि चर्च के पास पैसा है तो वो कन्वर्जन करा रहे हैं, मस्जिद के पास पैसा है वो गरीबों का कन्वर्जन करा रहे हैं, मंदिर के पास पैसा नहीं है तो वो गरीबों की मदद नहीं कर पा रहे हैं, कि उनको रोक नहीं पा रहे।
सही बात।
तो एक तरीके से मंदिर अपनी संस्कृति को रक्षा करने में फेल हो रहा है, चर्च अपनी चर्च अपने जो है कन्वर्जन में।
लेकिन मुझे बताइए कि सरकारें क्यों नहीं इसके ऊपर कोई कठोर कदम उठाती हैं?
मैंने इन 35 कानूनों को supreme court में चैलेंज कर दिया।
ओके,
supreme court में एडमिट हो गई है मेरी पिटीशन, देखते हैं शायद 2023 में सुनवाई पे भी फरवरी में आएगा। लेकिन चूंकि ये मुद्दा जनमानस में नहीं गया, इस मुद्दे पे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में कभी चर्चा नहीं हुई, प्रिंट मीडिया में कोई आर्टिकल नहीं आता, अखबार में कोई कुछ लिखा नहीं जाता, और बहुत सारे तो मैं देखता हूं कि अधिक आप आप तो इस पर चर्चा कर रहे हैं, मेरे को तो और कोई बुला के इस पर चर्चा भी नहीं करता कि भाई मठ मंदिर क्या पोजीशन है। तो जब तक डेमोक्रेसी में डिमांड नहीं होगी जनता की, भाई हमारा मठ मंदिर खाली करो, क्यों ले रहे हो, और या अगर वास्तव में आपको लगता है कि नहीं हमें थोड़ा वहां की लाइन ऑर्डर देखना है, साफ सफाई करनी, ये करना है, तो एक कानून बनाओ ना, ये पैंतीस कानून खत्म करो, एक आप कोई कहते हैं ना यूनिफॉर्म इंडाउमेंट कोड, समान धर्मस्थल संहिता, एक आप समान धर्मस्थल संहिता बनाओ, वो चर्च पे भी लागू हो, मजार पे भी लागू हो, दरगाह पे भी लागू हो, मस्जिद पे भी लागू हो, हिंदू पे भी लागू।
फिर वो जैसे वो सिद्धि सिद्धि विनायक को मैनेज करे उसकी साफ सफाई के लिए, वैसे वो हाजी अली के ये भी करे, और ये सबके ऊपर लागू हो,
यस, ये भी करे। और अगर एक परसेंट लेना चढ़ावा या दो परसेंट लेना हो, फिक्स कर लो, जितना चढ़ावा लेना है वो लो, उतना ही आप मस्जिद से लो, उतने चर्च से लो, उतने दरगाह से लो, उतने सबका बराबर करो।
सबका बराबर बराबर लो।
ऐसे नहीं होना चाहिए ना कि मठ मंदिर का तो पूरा पूरा ले गए और वहां एक रुपए छूने की हिम्मत नहीं पड़ रही है। तो हमने कॉन्स्टिट्यूशन का इंटरप्रिटेशन ठीक से किया ही नहीं। हमने कॉन्स्टिट्यूशन कहने को भारत सेकुलर है, सेकुलर का मतलब समानता होती है, जो कानून हो सबके लिए हो। संविधान का मतलब समान विधान, जो विधान हो सबके लिए हो। हमने संविधान नहीं, हमने तो बहुविधान कर रखा है। मस्जिद पे कोई कानून नहीं चलेगा, मजार पे कोई कानून नहीं, दरगाह पे कोई कानून नहीं, ऑडिट भी नहीं करेंगे, जांच भी नहीं करेंगे, चढ़ावा भी नहीं लेंगे, पैसा भी नहीं लेंगे, ये भी नहीं पता वहां क्या हो रहा है, ये भी सरकार को नहीं पता।
तो ये मोदी सरकार, ये जो कानून जो पिछले बने हैं, ये तो सरकार कहती है कि भाई हम जो रिडंडेंट अंग्रेज के ज़माने के कानून हैं उसको हम बदलने की कोशिश कर रहे हैं। कोई पचास सौ के आसपास कानूनों को इन्होंने निरस्त भी किया। इस 1863 के कानून को निरस्त करने में क्या दिक्कत है?
मैं बार बार यही कहता हूं कि उन्नीस सौ सैंतालीस के पहले बने सारे कानून, हंड्रेड परसेंट कानून खत्म होने चाहिए। अब ये पता नहीं जो वहां पे बाबू बैठे हैं कानून मंत्रालय में, या नौकर साहब बैठे हैं, या गृह मंत्रालय के जो नौकर साहब बैठे हुए हैं, वो इन कानूनों की समस्याओं को मंत्री के सामने रख रहे हैं कि नहीं रख रहे हैं, मुझे नहीं पता। इन कानूनों के कारण हिंदू धर्म संस्कृति कैसे कमजोर हो रही है, कैसे नष्ट हो रही है, किस तरीके से मिशनरियां मजबूत हो रही हैं, जिहादी कैसे मजबूत हो रहे हैं इन कानूनों के कारण, मुझे नहीं पता कि वहां पे बैठे जो बाबू है, नौकर शाह है, सेक्रेटरी है या चीफ सेक्रेटरी है, वो गृह मंत्री को, प्रधानमंत्री जी को बता रहे हैं कि नहीं बता रहे, मेरे को नहीं आइडिया है। लेकिन इन कानूनों से बड़ी सीधी सी बात है, जब आप मठ मंदिर कंट्रोल करते हैं तो आप चर्च और मजार और दरगाह क्यों नहीं करते, एक सवाल ये है। या तो आप सबको कंट्रोल कर लो, एक कानून बना लो, या सबको फ्री कर दो, सब अपने अपने हिसाब से चलेंगे।
या नहीं फिर किसी को मत करो, सही बात है।
चार लाख मठ मंदिर अगर फ्री हो जाएं तो आप समझते हैं चार लाख नई गौशालाएं चलाई जा सकती हैं, चार लाख नए गुरुकुल चलाए जा सकते हैं, चार लाख नई व्यायामशाला वहां बनाई जा सकती है जो आके लोग व्यायाम करेंगे, चार लाख नई योगशाला चलाई जा सकती है, लोग सुबह सुबह शाम आपको योग करेंगे, योग प्राणायाम करेंगे, चार लाख नए बारात घर बन सकते हैं, चार लाख नए आपके एक तरीके से हिंदुओं के कल्चरल सेंटर नए बन जाएंगे। आज की डेट में तो उनके पास पैसा ही नहीं है मंदिर के पास, वो करें क्या बेचारे, वो तो अब और अच्छा हो क्या रहा है कि सब लोग चढ़ावा देते हैं और बाद में कहते हैं देखो देखो जी वो हाजी अली की दरगाह में तो ऐसे ऐसे ये हो रहा है, वो रहा है, वो रहा है, हम तो चढ़ावा देते हैं अब यहाँ पे मंदिर में कुछ हो ही नहीं रहा है। अरे उनको ये नहीं पता कि जो तुम चढ़ावा दे रहे हो वो भगवान को जा ही नहीं रहा है, तुम जो चढ़ावा दे रहे हो उसको सरकार ले रही है और सरकार ऊपर से उधर सड़क बना रही है सेकुलरिज्म के नाम पे। तो ये खेल चल रहा है।
तो क्या लगता है कि कोर्ट के अंदर इस पर जब
हंड्रेड परसेंट अभी तो किसी के जवाब नहीं आया। मेरी पीआईएल पे देश की सभी राज्य सरकारों को नोटिस हो रखा है, केंद्र सरकार के गृह मंत्रालय को नोटिस हो रखा है, कानून मंत्रालय को नोटिस, अभी किसी का जवाब नहीं आया। हमने इसमें पूरे देश की सभी सरकारों को इसमें पार्टी बनाया हुआ है, अभी तक किसी का जवाब आया नहीं। हाँ, तमिलनाडु सरकार विरोध करने आ गई है,
इसका
समर्थन करने, ये भी आप जरा, ये भी दुख मुझे इस बात का है, मैंने ये पैंतीस कानून चैलेंज किए, कोई सरकार समर्थन करने नहीं आई मेरी याचिका कि हाँ भाई जो ये मांग इनकी ठीक है, लेकिन तमिलनाडु की सरकार विरोध करने आ गई है कि नहीं आप इनकी पिटीशन डिसमिस कर दो, ये मेंटेनेबल नहीं है।
हाँ सही बात है, गजब कहानी है। तमिलनाडु में ज़्यादातर जो बड़े बड़े मंदिर हैं वो सरकार के कब्जे में हैं और इसलिए उससे कमाई हो रही है।
यस, क्योंकि सबसे इस सबसे ज्यादा
तो स्टालिन साहब को लगता है कि अगर इस पर कोई सुनवाई हुई तो जो ये वोट बैंक की जो राजनीति है उस पर असर आ जाएगा।
नहीं, वोट बैंक नहीं, वहां नेताओं ने भी कब्जा कर रखा है। मंदिरों के पास पांच पांच सौ एकड़ जमीनें हैं, उन पांच पांच सौ एकड़ जमीनों जो मंदिर के आसपास का कंस्ट्रक्शन है वो तो दुकान पे उन्होंने किराए पर उठा रखा है।
my God,
सरकारी कागज में दिखाते हैं एक रुपए किराया, बाद मंत्री जी लेते हैं उससे पांच लाख रुपए किराया, वो सारा नंबर दो में पार्टियों को जाता है, पॉलिटिकल पार्टियों को जाता है।
मतलब पूरा मतलब सिस्टम बना रखा है,
हाँ, दूसरा जो जगह है, जो खेत है उनके, वहां पे मंत्री जी की फार्म हाउस बन चुका है। तो पूरे मठ मंदिरों पे नेताओं और नौकरशाहों ने फार्म हाउस बना लिया है, कब्जा हो चुका है।
कब्जा हो गया है।
इसलिए वो नहीं चाहते कि मठ मंदिर फ्री हो, क्योंकि मठ मंदिर फ्री होंगे तो उनकी दुकान उनको खाली करनी, उनकी जमीन खाली करनी पड़ेगी, उनको दुकान खाली करनी पड़ेगी।
सही बात है। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ये हिंदू मंदिर, मठ, हिंदू कल्चरल सेंटर्स जो पहले कभी हुआ करते थे, उस पर सरकार का कब्जा क्यों है, इसको लेकर पिछले एक दो सालों में ये तो कहा जा सकता है कि घर घर में ये बात पहुंच गई है। लेकिन उसके बावजूद सरकार हो, supreme court हो, उनका रवैया बड़ा ही ढुलमुल सा है। ये मुद्दा ऐसा है जिसमें लोगों को सामने आना पड़ेगा, वो इसलिए क्योंकि ये अधिकार का मसला है। बाकी समुदायों के पास अपने religious प्लेसेस को मैनेज करने का तो अधिकार है, हिंदुओं के पास नहीं है। और जले पे मिर्च तब मसल दी जाती है जब बालाजी जैसे बड़े बड़े मंदिरों में जो वहाँ की गवर्निंग बॉडी होती है उसमें नॉन हिंदू को डाल दिया जाता है। तो सिर्फ अधिकार छीना ही नहीं जा रहा, हमें नीचा दिखाने की कोशिश भी की जा रही है सरकार के द्वारा। मोदी सरकार क्या करेगी? तो जो और सरकार दबाव में जब काम करती है, वैसे ही दबाव मोदी सरकार के ऊपर भी पड़ना चाहिए। supreme court क्या करेगा? इसमें लोगों के बीच बातचीत, पब्लिक ओपिनियन, सोशल मीडिया, हर जगह अपनी बात उठानी पड़ेगी, तब कहीं जाकर के कुछ असर होगा। तो ये जो दंश है अठारह से हिंदू समाज के ऊपर, ये जो जहर पी पी कर हम लोगों जो महादेव बने हुए हैं हिंदू समाज के लोग, वो खत्म करने का वक्त आएगा। ये कानून और आज़ादी के बाद जो तमाम कानून बने हैं उसके ऊपर आपने जो पीआईएल दायर किया है, तो ऑल द बेस्ट. और तमाम वीडियो जो देखने वाले लोग हैं उनकी भी शुभकामनाएं आपके साथ होगी। आप लड़िए, देश आपके साथ खड़ा है। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और Capital TV को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।